आपका स्वागत है आज हम रीना रसोई में आपको बहुत ही श्पेशल दही के कबाब बनाने बताएंगे दही के कबाब कैसे बनते हैं इसमें क्या-क्या सामान लगता है आई ये देखते हैं रीना रसोई में दही के कबाब बनाने के इंग्रेडियन्स हमने आधा किलो दही लिया था उसको हमने हंकार्ड की तरह बनाया है हंकार्ड कैसे बनता है हमने दही को एक कपड़े में बांध कर 12-14 गंटे के लिए बांध कर टांग दिया था इस तरह से ये देखिए हमारा बिल्कुल इसमें बि बलुक्त भज़ एखियों .... घ्ण संद और भजलत, और यह ऐधा ले इसा रसकोल हो और आधा प्रट्रूटस काणता है आधा कंचोटत के लेने वंडुडा न सीचल दलेड़ने के लिए भूने चन्यों को पीश लिया है एक चम्मच नमक है और थोड़ा सा काला नमक है इस लाल मिर्चे की जिगे आप फरे मिर्चे का भी प्रियोग कर सकते हैं और अब हम चलते हैं अगले प्रूसिस की दरब अब दही में हम सबसे पहले थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा सफेद नमक, हम एक नमक अपने टेस्ट के निशार ज्यादा कम कर सकते हैं, पिसा लाल मिर्चा, चाक मसाला, धन्या भुने जीरे का पाउडर, अब इस पर हम सबसे पहले प्याज डालेंगे, हमको किसी भी चीज में मौस्चर नहीं होना चाहिए, यह इसके लिए बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखने वाली बात है, अब इसमें हम गिसा बहुत पनीर डालेंगे, इससे बैंडिंग बहुत अच्छी होती है, चीज, इससे इसका टैक्चर बहुत अच्छा आता है, मकरेला चीज से, जिंजर, और इसमें धनिया पाउडर, कटी हुई हरी हरी धनिया, अब इसमें हम दो से तीन चम्मच पाउडर, भुने चने का आता रालेंगे, अब इस सब चीजों को अच्छी तरह से मिलाएंगे, देखे सारी चीजे हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दी है, आप लोग सोशते होंगे कि दही के कबाब बनाना बहुत कठिन है , लेकिन दही के कबाब बनाना बहुत ही आसान है भर थोड़ी बातों का ध्यान रखेंगे आप जब भी इसके सब चीजे जो जो चीजे इसमें डालिये उसमें मौश्यर नहीं होना चाहिए दही कबाब की यही में इसका यह है टिप्स देखिए हमारे सारे मसाले अच्छी तरह से मिल गए हैं और बनाना भी कितना आसान है फटा फटा बना कर महमानों को भी खिला सकते हैं खुद भी खा स बनाना चैए अब इसके हम छोटे छोटे बॉल इस तरह से आप चम्मच से भी कर सकते हां आप फ्लैट भी बना सकते हैं गोल भी बना सकते हैं अगर आपको सैलो फ्राइब करना है तो आप इसको थोड़ा सा फ्लैट कर दीजिए इसका बैटर ऐसा होना चाहिए आप अगर चम्मच से इसको उठा रहे हैं तो ये नीचे नहीं गिरना चाहिए दही के किबाब की मेन यही जरूरी बात है अगर दही का कबाब बनाएãy इसका पूरा बेटर तयार हो जाये तो दही आपको चम्मच अशाये नहीं चाहिए तभी आपके कबाब बोछती बड़िया लाजवाब बनेंगे इस तरह से देखिए हमने कर लिया है इस तरह से आपको बॉल बनाना बहुत आसान होगा आप इनके उपर से हम ब्रेड क्रम्स को डालेंगे सब चीज के उपर ब्रेड क्रुम डाला कर इसको हम हाथ से उठा कर अब इस तरह से गोल गोल करेंगे, गोल गोल करने के बात एक बार हम इसको और ब्रेड में करेंगे, ये देखिए, हमने इस तरह से बना कर तयार करेंगे सावी बॉल्स, इसके दो बार हम ब्रेड को लपेटेंगे, एक बार इस तरह से लपेट कर, हम इसको गोल करेंगे, अगर आपको कम ओयल का खालना है अगर आपको सैलो फ्राइ बनाना है तो इस तरह से करकर आप इसको हल्का सचप्टा कर दियो फिर इसको एक बार इस तरह से फिर बूरिये यह दिखिए इस तरह से से आपг greensafry कर सकते हैं दः आ रखना है कियोंकि हमको अबस केवल इसको डाल कर डिप फ्राई करना है ब्रॉंnes कलर का अंदर क्रीमी रहेगा में पर से क्रिस्पी, इसलिए हमको इसकी आच तेज रखनी है, अब इसमें हम एक एक ब्रेटकम ये गोल्डन उटाकर कबाब के डालेंगे, यह देखिए हमारे दही के कबाब बन कर तयार हो गए हैं इस तरह से हमको golden warm करने हैं उपसे क्रिश्पी और अंदर से क्रीमी दही के कबाब तन्ने में बहुत कम समय लगता है इतने कबाब बनाने में हमको मुश्किल से 5 मिनट लगा है 5 मिनट पे हमारे सारे कबाब डीप प्राई हो गए हैं हमारे लाजवाब दही के कबाब बन कर तयार हो गए हैं देखा कितना फटा फट बन कर तयार हुए हैं इसको बनाएए चाय के साथ गर्म गर्म सरू करिए यदि हमेशा की तरह आपको हमारी recipe पसंद आती है तो लाइक करिए, कमेंट लिखिए, शेयर करना ना भूदिएगा यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसको प्लीज जरूर करिएगा एक नई recipe लेकर हम फिर मिलते हैं तब तक के लिए ओके बाए